अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ kale chane ki sabji की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है और खाने में बहुत ही हेल्दी भी होती है, क्योंकि चना दाल बहुत ही आयरन और प्रोटीन से भरपूर होता है। तो हमने इस रेसिपी को बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, चैनल पर नए तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर चने को रात में ही भिगोने के लिए रख दिया था, तो अब अच्छे से भीग गई है और और साइज़ में भी डबल हो गई है, यानी कि अच्छे से फूल भी गई हैं। तो अब इसको हम अच्छे से एक से दो पानी से धो लेंगे और चने को बॉईल कर लेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर कुकर में चने को ऐड कर लेंगे और साथ में हम दो गिलास हम इसमें पानी को ऐड कर लेंगे। तो पानी को इस तरह से ऐड करना है कि चने हमारे अच्छे से भीग जाएं। और साथ में वन टीस्पून हम इसमें नमक को ऐड कर लेंगे। तो कुकर का ढक्कन लगाकर हम चने को बॉईल कर लेंगे। तो सबसे पहले हम हाई फ्लेम पर इसको दो सीटियाँ लगा लेंगे और लो फ्लेम पर हम इसके दस से पंद्रह मिनट, दस मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। तो चने हमारे अच्छे से बॉईल हो जाएंगे। जब तक चने अच्छे से बॉईल हो रहे हैं हम इसकी सब्ज़ी बना लेंगे। तो अब कढ़ाई लेंगे, उसमें हम ऑयल को अच्छे से गर्म करने के लिए रख देंगे। तो अब इसमें हम एक तेज़ पत्ते को ऐड कर लेंगे और साथ में तीन से चार हरी मिर्च को हमें इस तरह से कट कर लिया है। तो इसको हरी मिर्ची को भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो हल्का सा इसको सौटे कर लेंगे। तो इसको हल्का सा मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का ऑनियन, जिसे हमने बहुत ही फाइन चॉप कर लिया है, उसको इसमें ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें प्याज का पेस्ट बनाकर भी आप इसे ऐड कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर बहुत ही बारीक कट कर लिया है। तो देखिए हमने प्याज का कलर हल्का सा चेंज होने तक हम इसको भून लिया है। तो अच्छे से सॉफ्ट हो गई है प्याज। तो अब इसमें हम वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे और इसको भी एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। तो अदरक लहसुन को भी मैं अच्छे से भून लिया है। तो अब इसमें हम मसालों को ऐड कर लेंगे, जैसे कि टू टेबल स्पून हमने यहाँ पर लाल मिर्च को ऐड कर लेंगे। तो लाल मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वन टीस्पून धनिया पाउडर को ऐड कर लेंगे और हाफ़ टी स्पून हम इसमें हल्दी को हल्दी पाउडर को ऐड कर लेंगे। तो इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने यहाँ पर दो टमाटर की प्यूरी बना ली है। तो इस टमाटर की प्यूरी को भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे इसको। और साथ में आधा कप पानी को भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको और लो फ्लेम पर हम इसको कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए हम इसको पका लेंगे। प्यूरी, टमाटर की प्यूरी और मसाले अच्छे से पक जाएं। और यहाँ पर हमने जो चने रखे हुए थे बॉईल होने के लिए, तो चने हमारे बॉईल हो गए हैं। तो अब इसको हम एक बार से चेक कर लेंगे कि अच्छे से बॉईल हो गए हैं या नहीं। तो बहुत अच्छी तरीके से बॉईल हो गए हैं। तो अब इसको हम साइड में रख लेंगे।
तो हमने यहाँ पर मसाले को रखे हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं। तो मसाला अच्छे तरीके से भुन गया है, यानी कि ऑयल भी अच्छे से सेपरेट हो गया है। तो अब इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब इस ग्रेवी में हम चार बड़े चम्मच चने के जो हमने बॉईल किए हुए थे उसको अलग से हम पहले ऐड कर लेंगे और इसको इस तरह से मैशर की मदद से मैश कर लेंगे। इस तरह करने से चने की सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा बाइंडिंग आ जाता है। तो हमने यहाँ पर चनों को अच्छे से मैश कर लिया है। तो बाकी बचे हुए सारे चने भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप इसमें पानी को भी ऐड कर सकते हैं अपनी ग्रेवी के हिसाब से। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब तो अब इसमें हम दो बड़े चम्मच chana masala ऐड कर लेंगे। अगर आपके पास chana masala ना हो तो आप इसकी जगह गरम मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ में हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को ऐड कर लेंगे। तो नमक हमने ऐड नहीं किया था, तो चने में हमने नमक को ऐड कर लिया था, तो हम थोड़ा सा नमक को ऐड कर लेंगे। तो आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें नमक को ऐड कर लें। तो अच्छे से मिक्स कर लें इसको एक बार और लो फ्लेम पर हम इसको ढक कर कम से कम आठ से दस मिनट के लिए हम इसको अच्छे से कुक कर लेंगे। तो तकरीबन आठ से दस मिनट हो गए हैं। तो ग्रेवी को अच्छे से पकते हुए, तो ग्रेवी अच्छे से पक गई है। तो एक बार हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आखिर में हम इसमें वन टीस्पून कसूरी मेथी को ऐड कर लेंगे, जिसे हमने हल्का सा रोस्ट कर लिया था। और साथ में हरा धनिया को भी ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको एक बार। तो ग्रेवी हमारी बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसको हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। तो गर्मा गर्म रेडी है चना दाल की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही हेल्दी भी होती है। आज तो आप इस सब्ज़ी को पूरी, चपाती, पराठा, नान के साथ में खा सकते हैं और सिंपल राइस के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है ये। तो आप इस रेसिपी को एक बार मेरी तरीके से ज़रूर ट्राई करें। तो इसी तरह की बनाना आप पसंद करेंगे। तो इसी तरह की और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें, कमेंट करें। फिर एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।